हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. लोकसभा चुनावों के परिणाम लगभग आ चुके हैं। हम सभी के सामने आने वाली लोकसभा की तस्वीर एकदम साफ, पूरी तरह से तो नहीं लेकिन लगभग साफ हो चुकी है। ज्यादातर जगहों पर अब जो है रुझान धीरे-धीरे परिणामों में परिवर्तित हो रहे हैं और जो रुझान अब तक हैं उनमें अब बहुत ज्यादा परिवर्तन की गुंजाइश नहीं है। यानी कि जैसा मैं आपसे सुबह कह रहा था कि हो सकता है ये रुझान एकदम से बदल जाएं या फिर जो पार्टी आगे चल रही है वो पीछे हो जाए, जो पीछे चल रही है वो आगे हो जाए। ऐसा होने की अब कोई बहुत ज्यादा संभावना नहीं है। कुछ सीटें ऐसी होंगी जहां पर बहुत ही कांटे की टक्कर होगी, केवल कुछ सौ या कुछ हजार वोटों का अंतर चल रहा होगा। वहां पर यह भी संभव है कि कोई दूसरा प्रत्याशी आगे निकल जाए और कोई अन्य प्रत्याशी हार जाए, यह बात संभव है। लेकिन तब भी अब आप यह मान के चलिए कि जो रुझान आप अपने टीवी स्क्रीन पर या फोन पर देख रहे हैं, दस पांच सीटें आगे पीछे ही अब हो सकती हैं, उससे ज्यादा अब नहीं होने वाली। तो लगभग आने वाली लोकसभा की तस्वीर हम सबके सामने तय हो गई है। ये लोकसभा चुनाव का जो परिणाम रहा है ये अपने आप में बहुत ही अद्भुत रहा है, बहुत ही अभूतपूर्व रहा है। पहली बात तो इसमें यह सिद्ध हुई है कि भाई जो एग्जिट पोल जिस तरह से कह रहे थे कि चुनाव एकदम एक तरफा होने वाला है, और शायद हम में से भी ज्यादातर लोगों को कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि चुनाव जो है वो एक तरफा होने वाला है, मुझे भी काफी हद तक ऐसा लग रहा था, लेकिन वैसा नहीं हुआ। चुनावों में काफी क्लोज कॉन्टेस्ट आपको देखने को मिला, कई राज्यों में काफी आश्चर्यजनक परिणाम देखने को मिले। जैसे उत्तर प्रदेश उसका क्लासिक एग्जाम्पल है कि उत्तर प्रदेश में यह माना जाता था कि भाई भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को भारी जीत मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। खैर, जो बात, जो परिणाम आखिरकार इस चुनाव से निकलकर सामने आता है, वो परिणाम यह निकल के आता है कि भारत में अब एक बार फिर से एक पार्टी की सरकार का जो कल्चर है, जो एक दलीय बहुमत की संस्कृति है, वो समाप्त हो जाएगी। क्योंकि यह स्पष्ट हो गई है, यह बात स्पष्ट हो गई है कि इस 2024 के चुनाव में किसी भी एक राजनीतिक दल को बहुमत नहीं मिलने वाला है। गठबंधन को बहुमत मिला है, एनडीए को, जो आपका राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन है, उसको बहुमत मिला है, लेकिन या मिल जाएगा अभी कुछ देर बाद, मतलब अब तो मिल ही गया लगभग, हम ये मान सकते हैं, लेकिन तभी भी किसी एक राजनैतिक दल को बहुमत नहीं मिलेगा। और इस देश को अब आने वाले पांच साल या जब तक भी आ, सरकार चलेगी, आ, एक गठबंधन की सरकार चलाएगी। तो आज हम अगले 10 मिनट में समझेंगे कि भाई ये गठबंधन की सरकार होती क्या है, अब तक भारत में गठबंधन की कौन-कौन सी सरकारें हुई हैं, क्या उनके सामने चुनौतियां रही हैं, क्या उनके लाभ रहे हैं, और ये गठबंधन की सरकार जो है इसमें और एक मतलब अब तक क्या परिदृश्य निकल के आ रहा है, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, चलिए, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि 10 तारीख को शाम 6 बजे से हमारा P2I बैच शुरू हो रहा है।
एजे लाइव कोड लगा के आप सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में इस बैच से जुड़ सकते हैं। रोज तीन घंटे की लाइव क्लास मिलेगी, मेंटोरशिप मिलेगी, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे प्री और मेंस के। मेंस के आंसर्स आपके रोज चेक किए जाएंगे, आपको बताया जाएगा कि आपके कितने नंबर आए, क्या कमियां हैं। प्री मेंस की टेस्ट सीरीज मिलेगी, आपको अट्ठारह किताबें मिलेंगी और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको हम दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना जो है सब मेंस की तैयारी के लिए हमारे साथ हमारे कैंपस में होगा और सब इसी फीस के अंतर्गत होगा, यानी कि इससे अलग कुछ आपसे नहीं लिया जाएगा। तो आज ही आप एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को एक सही आकृति प्रदान कीजिए। ठीक है, चलिए अब आते हैं हम सबसे पहले इस बात पर कि यार ये गठबंधन होता क्या है। गठबंधन जो है हम सबने नाम सुना होगा, हम सबको अंदाजा भी होगा, लेकिन तब भी एक एकेडमिक तरीके से समझ लेते हैं कि गठबंधन वास्तव में होता क्या है, गठबंधन की सरकार क्या होती है। देखिए, भारत का जो संविधान है वो कहीं पर भी राजनैतिक पार्टियों की बात नहीं करता है। ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। भारत के संविधान में बाद में जो दल बदल कानून डाला गया वो पहली ऐसी बात थी जहां पर राजनीतिक दलों का जिक्र किया गया, वरना राजनीतिक दलों का कोई जिक्र भारत के ओरिजिनल संविधान में नहीं किया गया है। भारत का संविधान यह कहता है कि भाई लोकसभा में बहुमत प्राप्त जो बहुमत सांसद हैं वो जिस किसी व्यक्ति को अपना नेता चुन लेंगे वो व्यक्ति प्रधानमंत्री बन जाएगा। अब राजनैतिक दल जो होते हैं बेटा वो एक प्रकार का एक राजनैतिक सुविधा होती है कि एक विचारधारा पर आधारित लोग एक साथ आते हैं और वो कहते हैं कि भाई हम एक झंडे तले, एक चुनाव चिन्ह पर, एक विचारधारा के साथ, एक तरह से प्रचार करते हुए चुनाव लड़ेंगे और हम लोग सब एक पार्टी माने जाएंगे। ठीक है, तो गठ तो आमतौर पे क्या होता है, जैसे जब भारत आजाद हुआ तो भारत में एक सबसे बड़ी पार्टी थी कांग्रेस पार्टी, जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम का भी उसने नेतृत्व किया था और उस, उस समय भी देश के सारे बड़े नेता लगभग आप ये मान सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी के अंदर थे। धीरे धीरे कुछ लोग कांग्रेस से अलग भी हुए, आप देखेंगे जो लोग अलग भी हुए, आप देखेंगे लोगों ने स्वतंत्र पार्टी बनाई या फिर अन्य पार्टियां भी बनी, लेकिन सब जो है सबको ये बात स्पष्ट थी कि सरकार कांग्रेस की ही बनेगी, सरकार कांग्रेस की ही चलेगी। लेकिन कुछ अन्य विरोध के लिए, ताकि भाई थोड़ा विरोध भी होना चाहिए सरकार का, कुछ अन्य विरोधी दल बने। तो देश में एक पार्टी जो थी, एक दल की सरकार आमतौर पर रही शुरुआत में, और वो दल था कांग्रेस। तो आजादी के बाद जो उन्नीस सौ बावन में हमारा पहला लोकसभा चुनाव हुआ, उसके पहले जो थी हमारी संविधान सभा को ही लोकसभा बना दिया गया था। उन्नीस सौ बावन में पहला लोकसभा चुनाव हुआ, तब से देश में एक बड़ी पार्टी का एक छत्र राज चलता था। उसके अलावा छोटी छोटी अन्य पार्टियां थी, कुछ एक क्षेत्रीय पार्टियां थी, इसके अलावा वामपंथी दल थे, कम्युनिस्ट पार्टियां थी, और इसके अलावा जो है आप ये मान लीजिए कि कुछ विरोधी दल कभी-कभी कांग्रेस के अंदर से निकलकर ही अलग-अलग बनते रहते थे, लेकिन एक पार्टी की सरकार चलती थी, वो पार्टी थी कांग्रेस।
और भारत में 1977 तक ऐसा ही चला। उन्नीस सौ बावन से 77 तक प्रधानमंत्री बदलते रहे। पहले चौसठ तक जवाहरलाल नेहरू साहब प्रधानमंत्री रहे, फिर छियासठ तक जो है आप देख सकते हैं कि शास्त्री जी प्रधानमंत्री रहे और शास्त्री जी के बाद इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री रही 1977 तक। 1977 में जब आपातकाल उन्होंने हटाया और उन्होंने चुनाव कराया तो पहली बार चुनाव में कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा। पहली बार ऐसा हुआ कि देश में कोई लोकसभा चुनाव हुआ और जिस चुनाव के परिणाम में कांग्रेस विजयी नहीं रही, कांग्रेस परास्त हो गई। तो कांग्रेस की पराजय के बाद जो विपक्षी दल भी थे, उन विपक्षी दलों में भी क्या था, बहुत सारे छोटे-छोटे समूह थे। तो यहां पर पहली बार भारत में गठबंधन का एक्सपीरियंस, यानी कि ये गठबंधन का एक एक्सपेरिमेंट, एक प्रयोग किया गया और इस प्रयोग का जनक माना जाता है राम मनोहर लोहिया साहब को। राम मनोहर लोहिया साहब जो कि बहुत बड़े एक समाजवादी चिंतक थे, बहुत बड़े समाजवादी विचारक थे, समाजवादी नेता थे, उन्होंने पूरे एक तरह से विपक्ष को एकजुट करके सरकार बनाने का काम किया। और 1977 में भारत में पहली बार आप देखेंगे कि एक गठबंधन सरकार बनी। तो एक जैसा आप देखेंगे जनता पार्टी नाम का एक गठबंधन बनाया गया, तेरह दल इसमें शामिल थे और मोरारजी देसाई बहुत बड़े नेता थे। मोरारजी देसाई बहुत लंबे समय से प्रधानमंत्री पद के दावेदार रहे थे कांग्रेस के अंदर। नेहरू जी की मृत्यु के बाद यह माना जाता है कि मोरारजी देसाई और लाल बहादुर शास्त्री में बड़ा एक संघर्ष चला था प्रधानमंत्री बनने के लिए। खैर, तो मोरारजी देसाई जो हैं उनको प्रधानमंत्री बनाया गया। ठीक है, मोरारजी देसाई साहब प्रधानमंत्री बने, कुछ दिन तक ये प्रधानमंत्री रहे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जो जनसंघ था जिसके नेता अटल बिहारी वाजपेयी थे, उन्होंने इनकी सरकार से समर्थन वापस ले लिया और ये गठबंधन जो है ये अस्थिर हो गया। और इस गठबंधन के बाद फिर क्या हुआ, आ, कुछ दिनों बाद एक जनता दल सेक्युलर, इसी गठबंधन के अंतर्गत एक दूसरी पार्टी थी जनता दल सेक्युलर। इसका आज वाले जनता दल सेक्युलर से कोई मतलब नहीं है, जो देवेगौड़ा साहब की पार्टी है। ये नाम वही रहे हैं पार्टियों के, लेकिन पार्टियां अलग-अलग हैं। जनता दल सेक्युलर के चौधरी चरण सिंह जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे, बड़े नेता थे, ये कुछ दिनों के लिए प्रधानमंत्री बने। चौधरी चरण सिंह कुछ दिनों के लिए प्रधानमंत्री बने, लेकिन ये भी जो हैं, ये भी बहुत ही कम समय के लिए वहां पर प्रधानमंत्री रह पाए, 1980 तक ही प्रधानमंत्री रह पाए। और 1980 आते आते इनकी सरकार भी गिर गई, अंतर्विरोधों से घिरी हुई थी, बहुत सारे अलग-अलग दल थे, कोई पहली बार इस तरह की सरकार बनी थी, कॉमन एजेंडा नहीं बन पाया, सरकारें क्या करेंगी ये स्पष्ट नहीं हो पाया। और आखिरकार 1980 आते आते ये सब सरकारें गिर गई और 1980 में एक बार दोबारा से भारत में इंदिरा गांधी की वापसी हुई। इंदिरा गांधी की पार्टी बड़ी बड़ा बहुमत लेकर आई एक बार दोबारा से कांग्रेस पार्टी, इंदिरा गांधी दोबारा से प्रधानमंत्री बनी और भारत में फिर से एक पार्टी की सरकारें चलने लगी। तो हमने अब तक कितनी गठबंधन सरकारें गिन ली? दो।
पहली गिनी हमने मोरारजी देसाई साहब की, दूसरी गिन ली चरण सिंह साहब की। तो इंदिरा गांधी जी की सरकार चलती रही चौरासी तक, चौरासी में उनकी हत्या हो गई दुर्भाग्यवश। उसके बाद नवासी तक उनके पुत्र जो हैं, पुत्र जो थे राजीव गांधी जी, उन्होंने सरकार चलाई, वो भी बड़े बहुमत के साथ प्रधानमंत्री बने थे, एक पार्टी की सरकार चलाई। लेकिन नवासी आते आते राजीव गांधी सरकार पर लगे भ्रष्टाचार के आरोप और उनके पूर्व रक्षा मंत्री वीपी सिंह ने उनके खिलाफ छेड़ दी एक मुहिम, और इसके कारण उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने बनाया एक राष्ट्रीय मोर्चा। और यहां पर हमने तीसरी बार एक गठबंधन की सरकार देखी। उन्नीस सौ नवासी में भारत में बना एक राष्ट्रीय मोर्चा। इस राष्ट्रीय मोर्चा में जनता दल था जो वीपी सिंह साहब का था, और अन्य पार्टियां भी थी। सबसे बड़ी पार्टी जनता दल थी और अन्य दल यहां पर शामिल थे। और विश्वनाथ प्रताप सिंह यानी कि वीपी सिंह साहब जो हैं वो भारत के प्रधानमंत्री बने। वीपी सिंह साहब भारत के प्रधानमंत्री बने। और जो है इसमें देखिए बड़ा एक अद्भुत गठबंधन था देश के राजनीतिक स्पेक्ट्रम में। जो दो पार्टियां एकदम दूर दूर, एकदम अलग अलग होती थी, बीजेपी एक उस समय तब तक जनसंघ भारतीय जनता पार्टी बन चुका था, बीजेपी जो कि एक दक्षिणपंथी पार्टी होती थी वो, और लेफ्ट पार्टीज जो आपके यहाँ एकदम वामपंथी पार्टियां होती थी वो सब साथ में आई और उन सब ने साथ में मिलकर एक राष्ट्रीय मोर्चा बनाया और इस राष्ट्रीय मोर्चे के तहत विश्वनाथ प्रताप सिंह साहब की सरकार बनी। उसके बाद ये सरकार भी ज्यादा नहीं चली। जैसा उस समय हम देखते हैं गठबंधन की सरकार चलाने को लेकर देश में ज्यादा अनुभव नहीं था, तो जो प्रधानमंत्री भी होते थे या अन्य दल भी होते थे उन दलों में भी इस प्रकार की समझबूझ नहीं थी कि गठबंधन सरकार को चलाएं तो चलाएं कैसे। तो इसके कारण फिर क्या हुआ, ये सरकार भी गिर गई। और उसके बाद मात्र कुछ महीनों के लिए 1990 से इक्यानवे तक कुछ समय के लिए चंद्रशेखर साहब की सरकार बनी। चंद्रशेखर साहब जो थे वो भारत के प्रधानमंत्री बने। ये एक क्या नाम था इनकी पार्टी का, जनता दल सोशलिस्ट, जनता दल सोशलिस्ट था ना, हाँ, जनता दल सोशलिस्ट नाम की पार्टी के ये नेता थे। बहुत ही छोटी सी पार्टी थी इनकी, कोई ज्यादा इनका जनाधार नहीं था। ये खुद बड़े पॉपुलर थे लेकिन इनका पार्टी को बहुत बड़ी पार्टी नहीं थी। तो फिर से मिली जुली सरकार एक बनी बहुत सारे दलों की और चंद्रशेखर साहब उसमें प्रधानमंत्री बने। मात्र कुछ महीने सरकार चली और ये सरकार भी गिर गई। उन्नीस सौ इक्यानवे का चुनाव हुआ, राजीव गांधी साहब की दुर्भाग्यपूर्ण हत्या हुई, नरसिम्हा राव साहब प्रधानमंत्री बने। नरसिम्हा राव की सरकार जो है वो एक अल्पमत की सरकार थी, बहुमत उनके पास कभी नहीं था, लेकिन सरकार वो एक पार्टी की थी, तो उसको हम गठबंधन सरकार नहीं मान सकते। ये बात याद रखिएगा कि नरसिम्हा राव सरकार जो है वो थी एक पार्टी की सरकार, सरकार केवल कांग्रेस पार्टी की थी, बाकी दल उनको समर्थन जरूर कर रहे थे लेकिन सरकार में शामिल नहीं थे। ऐसा करते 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 उन्नीस सौ छियानवे तक का समय निकल गया। उन्नीस में भारत में चुनाव हुए, तेरह दिन के लिए अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बनी, बीजेपी क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी बनी थी, लेकिन बीजेपी कोई अपने गठबंधन बना नहीं पाई तो उनको इस्तीफा देना पड़ा। और उसके बाद आप देखेंगे कि भारत में एक पहली बार एक बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड तरीके से, एक संगठित तरीके से मिलीजुली सरकार चलाने का प्रयास किया गया। तो जब वाजपेयी साहब की सरकार गिर गई तो विपक्षी दलों ने क्या किया, आपस में एक गठबंधन बनाया जिसका नाम रखा गया संयुक्त मोर्चा। और इस बार उन्होंने इस मोर्चा में एक स्ट्रक्चर बनाया। स्ट्रक्चर क्या बनाया, एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई कि भाई एक कमेटी होगी, ये कमेटी तय करेगी सारे बड़े फैसले कैसे लिए जाएं। इस कमेटी का एक कन्वीनर होगा, वो तय करेगा। ये सब नेता लोग आपस में हर महीने मिलेंगे, चर्चा करेंगे ताकि कोई मतभेद ना हो पाए। और इस संयुक्त, हालांकि कुछ काम नहीं किया ये भी, संयुक्त मोर्चा की सरकार के तहत उन्नीस सौ छियानबे में एच डी देवेगौड़ा साहब भारत के प्रधानमंत्री बने। बहुत बड़ा विवाद पहले तो प्रधानमंत्री पद के लिए ही हुआ कि पहले ज्योति बासु साहब को प्रधानमंत्री पद ऑफर किया गया, जो उस समय बंगाल के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने इनकार कर दिया। बाद में फिर कुछ अन्य लोगों को मौका को ऑफर किया गया, सबने मना कर दिया। तो आखिरकार देवेगौड़ा साहब जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे उनको जो है भारत का प्रधानमंत्री बनाया गया। एक साल के आसपास ये सरकार चली, उसके बाद नेतृत्व को लेकर विवाद फिर शुरू हो गया और आखिरकार उन्नीस सौ सत्तानवे आते आते नेतृत्व में परिवर्तन हुआ। यही सरकार रही, लेकिन देवेगौड़ा की बजाय इंद्र कुमार गुजराल, आई के गुजराल साहब जो थे, जो विदेश मंत्री हुआ करते थे, आई के गुजराल साहब को प्रधानमंत्री बनाया गया। गुजराल साहब का भी कार्यकाल ले देकर एक साल के आसपास रहा। तो ये दो साल का एक्सपेरिमेंट जो था, एक एक साल दो प्रधानमंत्री रहे और कुछ बहुत ज्यादा इस लंबा कार्यकाल हुआ नहीं, बहुत ज्यादा सफल ये प्रयोग हुआ नहीं। और उसके बाद क्या हुआ, फिर से चुनाव कराने पड़े। अब तक क्या हुआ था, इस समय तक भारतीय जनता पार्टी भी गठबंधन की राजनीति सीख चुकी थी कि भाई गठबंधन कैसे करना होता है, पार्टियों के साथ कैसे समावेशन करना होता है। और उन्नीस सौ अट्ठानवे का जो चुनाव हुआ, उस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सरकार बनाई। और यह सरकार जो थी केवल बीजेपी की नहीं थी, भारतीय जनता पार्टी का एक गठबंधन था जिसका नाम था एनडीए, जो गठबंधन आज तक कायम है। ठीक है, पहली बार उन्नीस सौ अट्ठानवे में एनडीए अपने अस्तित्व में आया, इसमें तेरह पार्टियां शामिल थीं और उन्नीस सौ अट्ठानवे का चुनाव जीतकर एनडीए ने भारत में सरकार बनाई। करीब तेरह महीने तक यह सरकार चली। हम लोग सभी जानते हैं कि करीब तेरह महीने सरकार चली। उसके बाद आपको पता होगा एआईएडीएमके की जो नेता थी जयललिता जी, उन्होंने अपना समर्थन वापस लिया था। फिर बीएसपी की जो नेता थी मायावती जी, उन्होंने लास्ट मोमेंट पे सरकार के पक्ष में वोट नहीं दिया था और या जो भी एक पूरा कार्यक्रम हुआ था उसके बाद एक वोट से केवल ये सरकार गिर गई थी और एनडीए की सरकार जो है वो फेल हो गई, वो गिर गई। लेकिन उसके बाद क्योंकि वाजपेयी सर, सरकार का काम काफी शायद अच्छा था, तो उन्नीस सौ निन्यानवे में एक बार दोबारा से एनडीए ने चुनाव लड़ा और इस बार एनडीए ने स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया।
अब एनडीए को, लेकिन याद रखिएगा अभी भी बीजेपी के पास बहुमत नहीं था, बहुमत अभी भी एनडीए के पास था, लेकिन इस 1999 की सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी भारत के पहले ऐसे गैर कांग्रेस प्रधानमंत्री बने, भारत के पहले ऐसे गठबंधन सरकार के प्रधानमंत्री बने जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया। यानी कि 19 अब तक देखिए मैंने आपको जितनी भी गठबंधन सरकारें बनाई हैं सारी की सारी कितने चली हैं, एक साल सवा साल इतना ही चली हैं, लेकिन ये वो पहली गठबंधन सरकार थी 1999 की एनडीए सरकार जो कि 2004 तक चली। यानी कि ये भारत की पहली ऐसी सरकार थी अटल बिहारी वाजपेयी सरकार जो एक गैर कांग्रेसी सरकार थी और उसने कार्यकाल पूरा किया था, जो ये, जो एक गठबंधन सरकार थी लेकिन तब भी उसने 5 साल का कार्यकाल पूरा किया था। और आमतौर पे इतिहास में इसको एक अच्छी सरकार माना जाता है। अगर आप इतिहास की स्टडी देखेंगे कि अगर सरकारों का आकलन किया जाता है कि सरकारें कुछ काम कर पाई या नहीं कर पाई, तो यह माना जाता है कि यह एक डिसाइसिव सरकार थी, अच्छी सरकार माना जाता है। इसमें आप देखेंगे परमाणु परीक्षण हुए, इसमें आप देखेंगे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास हुआ, देश में आर्थिक सुधार भी हुए, तो इसको एक अच्छी सरकार माना जाता है। तो यहां से अब तक जो एक नोशन होता था 1998 तक कि गठबंधन की सरकारें जो हैं वो बस अपने अस्तित्व के संकट से ही जूझती रहती हैं, ज्यादा काम नहीं कर पाती, उसको बदला एक तरह से 99 की एनडीए की वाजपेयी साहब की सरकार ने, और यह दिखाया कि गठबंधन की सरकार को भी अगर परिपक्वता के साथ चलाया जाए, ठीक से चलाया जाए, तो वो भी 5 साल पूरे भी कर सकती है और अच्छे से अपना काम भी कर सकती है। 2004 में वाजपेयी साहब की बहुत ही आश्चर्यजनक पराजय हो गई, जैसा हम सभी जानते हैं कि भाई 2004 के चुनाव में कांग्रेस का जो गठबंधन था, इसके जवाब में कांग्रेस ने भी अपना एक गठबंधन बनाया था जिसका नाम यूपीए था उस समय तक। उसी यूपीए का रिवाइव स्वरूप आजकल इंडिया गठबंधन बुलाया जाता है। तो यूपीए गठबंधन कांग्रेस ने बनाया था, यूपीए गठबंधन ने विजय प्राप्त करी। यहां पर भी किसी एक दल को बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। याद रखिए यहां पे एनडीए ने 5 साल सरकार चलाई लेकिन बीजेपी के पास बहुमत नहीं था। ऐसे ही यूपीए को, को बहुमत मिला 2004 में, 2004 से लेकर 2009 तक, और फिर 2009 से लेकर 2014 तक यूपीए की सरकार रही दो बार। दोनों बार डॉक्टर मनमोहन सिंह जो हैं वो प्रधानमंत्री रहे, लेकिन दोनों में से किसी भी बार कांग्रेस पार्टी के पास बहुमत नहीं था। यानी कि कांग्रेस पार्टी निश्चित तौर पे यूपीए पर निर्भर थी कि भाई यूपीए जो है उसकी सरकार थी, बहुमत यूपीए के पास था। तो ये एक सरकार चली। यहां पर एक बार फिर से स्थापित हुआ कि ये जो पुराना मत होता था कि यार ये गठबंधन की सरकारें तो एक आध साल चलती हैं, ये फेल हो गया। 1999 के बाद से देश ने देखा कि 1999 से लेकर 2014 तक, यानी कि लगातार 3 टर्म सरकारों ने पूरे किए और तीनों सरकारें जो थी वो गठबंधन की सरकारें थी। तो ये जो एक विचार था कि एक दल का बहुमत ही होना चाहिए स्थायी सरकार के लिए, वो सिद्ध हुआ, ये ऐसा सिद्ध हो गया कि ये कोई आवश्यक नहीं है, गठबंधन की सरकारें भी अपना कार्यकाल आसानी से पूरा कर सकती हैं। ठीक है, 2014 में देश में बहुत बड़ा बदलाव हुआ, देश के चुनावी राजनीति में बहुत बड़ा बदलाव हुआ और 2014 में पहली बार एनडीए जो था, एनडीए को तो बहुमत मिला ही मिला, ये हम जानते ही हैं, लेकिन एनडीए और सरकार एनडीए की बनी जिसमें प्रधानमंत्री मोदी ने शपथ ली, प्रधानमंत्री मोदी प्रधानमंत्री बने, लेकिन एनडीए के जीतने के साथ साथ इसमें बड़ी बात क्या थी कि बीजेपी को अपना खुद का भी बहुमत मिला था। जैसे अगर मैं 2014 की बात करूं तो बीजेपी को दो सौ बयासी सीटें मिली थी, जबकि भारत में बहुमत के लिए कितनी सीटें चाहिए होती हैं? 272। यानी कि अगर एनडीए गठबंधन नहीं भी होता तो भी बीजेपी की ही सरकार बनती, यह बात तय हो गई। तो यानी कि 2014 से देश में आप कह सकते हो कि गठबंधन की सरकार बनी, ये सरकार गठबंधन की ही मानी जाएगी क्योंकि सरकार एनडीए की बनी, एनडीए के लोग इस सरकार में शामिल थे, लेकिन तब भी इसमें दबदबा एक पार्टी का था, बीजेपी का था, क्योंकि उस पार्टी के पास अपना खुद का बहुमत था। अगर वो पार्टी चाहे तो किसी अलाई को, किसी गठबंधन के भागीदार को शामिल ना करे सरकार में, और तब भी वो सरकार चला सकती थी, ये संभावना उनके पास थी, ठीक है। लेकिन तब भी सभी को शामिल किया गया। 2014 में सरकार बनी, इसने अपना कार्यकाल पूरा किया। 2019 में ये जो है पूरा एनडीए की सीटें और बढ़ी, फिर से एनडीए को बहुमत मिला, ठीक है, नरेंद्र मोदी साहब फिर से प्रधानमंत्री बने। और लेकिन इस बार क्या हुआ, बीजेपी की सीटें भी, बीजेपी का जो अपना बहुमत था वो और बढ़ गया, बीजेपी को 303 सीटें मिली। तो एनडीए के, के पास करीब 350 सीटें थी, लेकिन बीजेपी को खुद को अकेले की 303 सीटें मिली, यानी कि फिर से बीजेपी के पास एक पार्टी का बहुमत फिर से था कि एक अकेली पार्टी जिसके पास बहुमत से ज्यादा सीटें उपलब्ध थी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये 2014 से लेकर अब तक का, आज तक का जो टाइम था, ये ऐसा टाइम था जहां पर सरकार भले ही गठबंधन की थी, लेकिन वो बेसिकली एक पार्टी की सरकार थी, बीजेपी के पास अपना बहुमत था। तो ये स्ट्रीम जो है, ये कालखंड जो है, ये 10 वर्षों का, इसको हम एक, एक दलीय समय कह सकते हैं कि भारतीय राजनीति का ये एक दलीय काल था जहां पर पूरी तरह से एक ही पार्टी की सरकार देश में चल रही थी। अब 2024 के अगर हम परिणामों की बात करें, हालांकि अभी तक पूरी तरह से परिणाम आए नहीं है, ये मैं आपको बता दूं, लेकिन तब भी अनुमान ये लगाया जा रहा है कि एनडीए जो है उसको बहुमत मिल जाएगा, है ना, ये माना जा रहा है। तो एनडीए के पास ये माना जा रहा है कि 295 से लेकर 300 तक के आसपास सीटें एनडीए को मिलेंगी, ये माना जा रहा है, जो कि बहुमत से ज्यादा है, बहुमत 272 है। और लेकिन बीजेपी की अपनी सीटें जो हैं, जो पिछले दो बार से उसको अपना बहुमत मिल रहा था, वो इस बार शायद नहीं मिल पाएगा। ये माना जा रहा है कि बीजेपी का अपना टैली जो है वो 240 245 के बीच में कहीं पर रुक जाएगा। यानी कि इस बार जो है बीजेपी अगर अपने गठबंधन के सहयोगियों के बिना सरकार बनाना चाहे तो वो सरकार नहीं बना सकती। तो बीजेपी को इस बार सरकार बनाने के लिए अपने गठबंधन के सहयोगियों की आवश्यकता पड़ेगी। यानी कि इस बार 2024 के इलेक्शन से भारत में गठबंधन की वापसी हो रही है।
ये बात आपको समझ में आई? भारत में गठबंधन की वापसी का भी ये चुनाव माना जा सकता है। दोबारा से मिलीजुली सरकार और गठबंधन का जो एक तरीका होता है काम करने का, उसकी वापसी आपको यहां पर देखने को मिल सकती है। अगर हम बात करें गठबंधन के सरकारों की, तो भाई उनके लाभ क्या होते हैं और नुकसान क्या होते हैं, अगर मैं आपसे ये कहूं तो नुकसान तो बहुत आसानी से हम कुछ एक गिना सकते हैं। तो सबसे पहला नुकसान जो कि आप जानते ही हो, अब तक आपने इस डेटा से ही समझ लिया होगा, पहला नुकसान होता है स्थायित्व की कमी। यह अक्सर देखा गया है कि गठबंधन की बहुत सारी सरकारें जो होती हैं वो भाई एक साल, सवा साल, डेढ़ साल में आपसी झगड़ों, आपसी तनाव के तहत गिर जाती हैं। कोई समर्थन वापस ले लेता है, कोई नाराज हो जाता है, तो स्थायित्व की कमी जो है वो अक्सर गठबंधन की सरकारों में देखी गई है। अक्सर इन सरकारों में झगड़े होते हैं, विवाद होते हैं, नेतृत्व की समस्या होती है कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा, इन सब चीजों को लेकर भी विवाद हो, हो, होते हैं जो हो सकता है हमको आने वाले दिनों में देखने को मिले। ठीक है, अक्सर आपको देखने को मिलेगा नेतृत्व का विवाद होते हैं। और कई बार क्या देखा जाता है, क्योंकि बहुत सारी पार्टियां आपस में आके मिलती हैं सरकार बनाने के लिए, जिनकी विचारधारा एक जैसी नहीं होती, तो विचारधाराओं के भी टकराव होते हैं, यानी कि नीतिगत टकराव भी आपको अक्सर देखने को मिलेंगे कि भाई मान लीजिए एक दल को कोई एक मंत्रालय दिया गया, दूसरे दल को दूसरा मंत्रालय दिया गया, तो दोनों दलों में आपस में सहयोग नहीं बन पाता तो नीतिगत टकराव आपको देखने को मिलते हैं। वहीं अगर आप बात करें कि भाई लाभ क्या हो सकते हैं, तो पहला लाभ जो मेरे को गठबंधन की सरकारों का समझ में आता है वो यह आता है कि क्षेत्रीय समावेशन बढ़ता है। कि अक्सर क्या होता है, भारत में क्षेत्रीय दल जो होते हैं उनको उनकी उनको उतना सम्मान नहीं मिल पाता केंद्रीय राजनीति में, लेकिन गठबंधन की सरकारों में क्योंकि उनका समर्थन सरकार के लिए बहुत आवश्यक होता है, तो वो अपने क्षेत्र का विकास बेहतर तरीके से करा सकते हैं, अपने क्षेत्र की मांगों पर वो जोर दे सकते हैं। दूसरी बात जो आमतौर पर मानी जाती है वो ये है कि केंद्र सरकार की निरंकुशता पर नियंत्रण आता है, कि अगर केंद्र सरकार जो है किसी भी प्रकार से निरंकुश होने की कोशिश करती है या ऐसा कुछ करने की कोशिश करती है जिसके जो आप मान लीजिए कि बाकी दलों को स्वीकार्य ना हो, तो ऐसा कर पाना उसके लिए अब सरल नहीं रह जाता, क्योंकि अब उसको बाकी दलों की सहमति भी इन चीजों के लिए आवश्यक हो जाती है। आमतौर पे यहां पर यह बात मानिए कि राज्यों का प्रतिनिधित्व बेहतर हो जाता है, क्योंकि कई सारे क्षेत्रीय दल जो होते हैं वो केवल एक राज्य के दल होते हैं, तो वो आमतौर पे किसी भी राज्य के साथ अन्याय नहीं होने देना चाहते, तो ये आपको कुछ लाभ यहां पर देखने को मिलते हैं। बाकी देखिए बहुत सारी चीजें हैं जो अच्छी भी हो सकती हैं, खराब भी हो सकती हैं, वो थोड़ी राजनीतिक भी हैं, तो उन पर हम चर्चा नहीं करेंगे। लेकिन मैं आशा करता हूं कि ये गठबंधन की पूरी प्रक्रिया का जो एक खाका आप सबके सामने मैंने खींचा, जो एक आपको उसका थोड़ा सा इतिहास बताया, थोड़ा उसके लाभ बताए, इस इस सबसे आपका थोड़ा परिचय हो गया होगा। आने वाले दिनों में गठबंधन की सरकार भारत में बनने वाली है, देखते हैं हम ये सरकार किस तरह से चलती है और देश का विकास कैसे करती है। अभी के लिए बस इतना ही। जाते जाते आपको एक बार फिर से बता दूं कि हमारा P2I बैच जो है वो 10 तारीख से शुरू हो रहा है शाम को 6 बजे से, ठीक है। एजे लाइव कोड लगाइए, सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ जाइए। रोज तीन घंटे की live class, mentorship, daily practice question, pre और मेंस के मेंस के क्वेश्चंस का डेली इवैल्यूएशन आपको मिलेगा, प्री मेंस की टेस्ट सीरीज, अट्ठारह किताबें, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ इसी फीस के अंदर समावेशित होगा। तो आज ही आप एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.